हेलो namaskar किसान भाइयों, पशुपालक भाइयों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kisan Dairy Farm में। किसान भाइयों, इस video में हम बात करेंगे कि सर्दियों में पशुओं को ठंड से कैसे बताएं बचाएं। सर्दियों में दुधारू पशुओं में हो सकती हैं पांच खतरनाक बीमारियां। इनको तरीकों से आप इनका किस प्रकार से बचाव कर सकते हैं, इनका क्या उपचार कर सकते हैं, पूरी जानकारी video में देंगे। अगर आप pashupalan का व्यवसाय करते हैं तो पूरा video देखें। सर्दी लगातार बढ़ती जा रही है। न्यूनतम तापमान कम होने के साथ मौसम पालतू पशुओं के लिए खतरनाक होता जा रहा है। दिसंबर जनवरी के महीने में शीतलहर और ठंडी हवाओं से दुधारू पशुओं को ठंड लगना, निमोनिया, दस्त, अफारा रोग, खुरपका, मुंहपका, गलघोटू जैसे खतरनाक जो बीमारी है वो हो रही है, जिससे पशुओं की जान तक चली जाती है। ऐसे में पशुपालकों को आर्थिक नुकसान होता है और कभी-कभी उनकी आजीविका पर भी संकट आ जाता है। तो इन बीमारियों का उपचार बताएंगे किस प्रकार कर सकते हैं और कौन-कौन सी बीमारी सर्दी में आ सकती है। एक तो ठंड लगना होता है पशु को। सर्दियों में दुधारू पशु को जरा सी लापरवाही से ठंड लग जाती है, जिससे असर दूध उत्पादन पर पड़ता है। ठंड लगने पर पशुओं की नाक बंद हो जाती है और उन्हें सांस लेने में परेशानी होती है। किसान भाइयों, इसे ठंडेला रोग भी कहते हैं। पशुपालक भाइयों, उपचार क्या है इसका, ये हम आपको बताएंगे। उपचार है इसका, pashupalan ना, नाक बंद होने पर पशुपालक एक बड़ी बाल्टी में गर्म खौलता हुआ पानी ले और उसे ऊपर घास रख दे। इसके बाद पशु की नाक पर एक मोटा कपड़ा रखें, जिससे गर्म पानी के से निकलती भाप बंद नाक को खोल सके। लेकिन ये विधि करते हुए विशेष ध्यान रहे कि पशु गर्म पानी से जले नहीं। इससे अलावा pashupalan अजवाइन, धनिया और मेथी को कूटकर पानी में उबाल ले। हल्का गर्म रहने पर सज साजी इसमें साजी मिला मिलकर पशु को पिला दें। इससे पशु को ठंड में आराम मिलेगा। छोटे पशुओं, बछड़े, बछड़ियाँ, भेड़ और बकरियों के लिए इस मिश्रण का एक चौथाई मात्रा दे। तो इस प्रकार से आप पशु को मतलब ये नाक जो बंद हो जाती है वो खुल जाएगी और ठंड उसकी दूर हो जाएगी। दूसरा रोग है अफारा रोग होने पर क्या खिलाएं। गुड़। अगर किसी दुधारू पशु को अफारा रोग हुआ है तो पशुपालक की लापरवाही का नतीजा है, क्योंकि सर्दियों में पशुपालक गाय भैंस को ज़्यादा हरा चारा, बचा खाना या फिर खराब आहार दे देते हैं, जिससे पशुओं में अफारा रोग की समस्या हो जाती है। अफारा रोग में दुधारू पशु जैसे गाय भैंस के पेट में गैस बनने लगती है, जिससे पशु परेशान होकर चिड़चिड़ा हो जाता है। उपचार क्या है इसका, ये बताएंगे। अफारे का पशुपालक पशुओं को अफारा रोग से बचाने के लिए घर में बचा हुआ खाना बहुत कम मात्रा में या फिर कभी-कभी ही दे। सर्दियों में गाय भैंस को हरे चारे के साथ ज़्यादा सूखा चारा और गुड़ भी खिलाएं। वहीं अफारा होने पर पशु को सरसों के तेल में तारपीन का तेल मिलाकर दें। इन तरीकों से पशु का अफारा रोग से बचाया जा सकता है। अफारा रोग भी बहुत खतरनाक होता है दोस्तों। अगर अफारा आ जाता है और बंदा लग जाता है इसका बाथरूम का और गोबर का पशु को, तो वो ज़्यादा घातक हो जाता है। इसके बाद करेंगे बात थनैला रोग की पहचान कैसे करें। दुधारू पशुओं गाय, भैंस, ऊँटनी, बकरी के थन में सूजन, दर्द और कड़ापन, गर्म थन थनैला रोग के लक्षण हैं। इस रोग से थनों से फटा थके युक्त दही की तरह जमा हुआ दूध निकलता है। दूध से दुर्गंध भी आने लगती है और थनों में गांठें पड़ जाती हैं। थनैला होने पर पशु का खाना पीना कम कर देते हैं और उन्हें बुखार आ जाता है। थनैला होने के कारण हो सकते हैं जैसे थन में चोट लगना, संक्रमित पशु के संपर्क में आना, विषाणु, जीवाणु, माइक्रोप्लाज्मा अथवा कवक। उपचार क्या करें? बचाव के लिए दूध निकालने के बाद बीटाडीन रुई से भिगोकर थनों पर लगा दें। पशु के आसपास साफ सफाई का ध्यान दें। साथ में पशु चिकित्सा डॉक्टर से सलाह लें और इसका टीकाकरण करें और दवाई इसे दिलाएं पशुपालन को अगर थनैला हो जाता तो। इसके बाद आता है निमोनिया रोग। ऐसे में देसी नुस्खा पशुपालक में हवा जाने पर और ओस में बंधे होने पर पशु को निमोनिया का शिकार हो जाता है। निमोनिया में गाय, भैंस सहित दुधारू पशुओं की आंख और नाक में पानी गिरने लगता है। पशु के सुस्त हो जाने से साथ बुखार भी आ जाता है। उपचार क्या करें इसका ये बताएंगे। पशुओं को देर शाम और रात में खुले आसमान के नीचे नहीं बांधे। तेज धूप या मौसम गर्म होने पर पशु को बाहर निकाले और नहलाएं। निमोनिया पीड़ित पशु को नौसादर, सौंठ एवं अजवाइन को अच्छी तरह कूटकर ढाई सौ ग्राम गुड़ के साथ दिन में दो बार दें। साथ ही टीकाकरण व एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगवाएं। पशु को बिछावन के बदले में अच्छा से उनका ध्यान रखें। इस इसलिए आगे बता देते हैं खुरपक्का और मुंह पक्का क्या होता है। खतरनाक बीमारी होती है पशुपालक भाइयों, यह पता होना जरूरी है कि खुर मुंह की बीमारी क्या है। इन दोनों बीमारी में पशु के खुर और मुंह में जख्म और छाले हो जाते हैं। इससे पशु को खाने और चलने में परेशानी होती है। सही से चारा नहीं खाने पर पशु के शरीर में कमजोरी आ जाती है। खुरपका और मुंहपका बीमारी किसी पशु को एक बार होने के बाद पूरे जीवन प्रभावित करती है। छोटे पशुओं को तो इस बीमारी में बचना लगभग नामुमकिन हो जाता है। इस बीमारी में छोटे पशुओं की सबसे ज़्यादा मौत होती है। खुरपका और मुंहपका बीमारी बैक्टीरिया से होती है। यह एक पशु को होने पर उसके पास दूसरे पशु को भी हो जाती है। दिसंबर और फरवरी तक यह रोग सबसे ज़्यादा होता है। उपचार क्या करें इसका? इस रोग के घरेलू उपाय के लिए हर दिन सुबह शाम पशु के मुंह और खुर के घाव पर लाल दवाई या फिटकरी के घोल से साफ करें। लाल दवा या फिटकरी उपलब्ध नहीं हो तो नीम के पत्ते उबालकर ठंडे हुए पानी से घावों को सफाई करें। साथ ही खुरों के घाव में कीड़े निकालने के बाद फिनाइल और मीठे तेल को बराबर मात्रा में मिलाएं। इसके बाद रोगी पशु की देखभाल करने वाले व्यक्ति बड़े बाड़े से बाहर आने के बाद हाथ पैर साबुन से अच्छी तरह धो ले। जहां रोगी पशु की लार गिरी है वहां कपड़े धोने का सोडा चूना फिनाइल डालें। तो ये थी जानकारी दोस्तों, धन्यवाद।